बिस्मिल्ला रह्माल रहीम, अस्सलाम अलेकूम, वेल्कम टी इंटरी लॉजिक्स, आज के इस लेक्शर में हम आटो कंप्लीट टेक्स्ट व्यू डिसकस करेंगे, हम जो एप बनाएंगे उसका आटपूट इस तरह होगा, के हमारे पास एक आटो कंप्लीट टेक्स्ट मैं लेट से मैं यू से स्टार्ट करता हूँ, तो देखे, यू के यू ए से और यू ए यापको शोरेस में सब कोई भी सलेट कर सकते हैं, से में अगर यहां से मैं आई प्रेस करूंगा, तो इंडिया, इरान, आयरलेंड, मिन्स यापको मुखतलिफ जो है आटो कंप्लीट क आप्शन्स देगा, उसको आटो कंप्लीट कर सकते हैं, सो आए चलते हैं कोडिंग की तरफ, फिर्स्ट आफ आफ आल हम इसका जो ले आउट है, वो डिफाइन करते हैं, मैं अल्रेड एक प्रोजेक्ट बना चुका हूँ, और उसमें आते हैं, एक्टिविटी इंडर स्कॉ आप्पास लेबल काम करेंगे, सो टेक्स्ट वी वर्थ, मैच पहरंण हाइड, रेब कॉंटेंट, और इसका जो टेक्स्ट है, आर्ट ओप कंप्लीट, डैंब, टेक्स्ट साइज, जो है, हम इसको 30 SP कर देते हैं, और टेक्स्ट का जो कलर है, उसको हम ब्लू कर देते हैं, यह इसका hexadecimal code और इसकी जो gravity है वो हम कर देते हैं center ता कि यह जो text है हमें center में नज़र आए sorry layout gravity नहीं करनी बलके आपने just gravity करनी है और आप अगर चाहते हैं तो उसको bold भी बना सकते हैं वो है इसका text style style and it should be bold next हमें चाहिए एक और text view चाहिए text view match parent wrap content और इसका text होगा वो होगा select country इसका text size जो है वो हम करते हैं 20 SP और इसको margin from the top देते हैं 16 db का so यह हमारे पास वो second your head text view आ गया है इसके बाद हम प्लेस करेंगे इसमें auto complete auto complete text view match parent wrap content और इसको idb हमें देनी होगी क्योंकिए इस control को जावा के code में maniquity.java में access करेंगे let's say इसको मैंने नाम दे दिया r2 tv और इसको भी margin from the top दे देते हैं margin margin top 16 db so layout हमारे complete हो गया है अब हम आते हैं maniquity.java में और इसके लिए हम कुछ countries वहां पर add करते हैं so first of all हमें auto complete text view का reference यह यह auto complete text view auto tv और यहां पर हम कहते हैं कि auto tv is equal to find view by id dot auto tv alt enter करें और इसको auto complete text view में type cast कर दें second हमें एक array चाहिए let's say array का नाम है countries और यह string array है और इसमें जो countries हैं तो let's say यह हमारे पास countries है string countries और countries में इंडिया, इरान, आयर्लेंड, पाकिस्तान, पॉल्लेंड और नीदर लेंग तक क्या हैं हमारे पास ही countries हैं next हमें चाहिए एक array adapter, array adapter और इस array adapter को हम string पास करेंगे array adapter is equal to new array adapter इसका जो पहला argument होगा वो होगा context means हम जिस activity में है so मैंने इसको this pass कर दिया, फिर layout resource चाहिए android.r.layout.simple list item 1 और पिर हमारे पास जो array है, उस array का नाम है countries so यह हमने एक array list define की है, यहाँ पे string की ज़रूद नहीं है इस array list को हम pass करेंगे, किस को pass करेंगे, इस r2 complete text view को so मैं यहाँ पे लिखता हूँ, r2 tv.set adapter और adapter में array adapter so basically हमने किया यह है कि auto complete text view का reference लिया है एक array बनाए यह countries के नाम से, उसमें countries के नाम put किये है फिर हमने एक array adapter define किया है, उस array adapter के लिए three arguments चाहिए context, layout कि आप किस तरह उसको show कराना चाहते हैं और वो data या वो array जो हमने उपर define किया है और finally हमने क्या है, इस array adapter को हमने पास किया है इस auto complete text view को so I am app launch करते हैं और देखते हैं कि हमें output क्या मिलता है launch वाने में थोड़ा सा time लेगा, यह emulator हमारे पास already open है यहां पे आप लाउंच होगी यह auto complete demo यहां पर मैं लिखता हूँ, let's say u, अब आप देख रहे हैं कि यहां पर यहां पर इस लिखूंगा तो उसके बाद USA आएगा, similar लेगर मैं I लिखूंगा और R लिखूंगा तो IR के साथ एरान और Ireland है लेकिन मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं पहला word पहला जो alphabet है वो लिखूँ और मुझे auto complete के hints नजर आएं तो उसकी हमें इस auto complete text view की जो threshold है वो set करनी होगी, auto tv.set threshold और इसको मैं one pass करता हूँ इस one का मकसद यहां पर यह है कि आप कितने characters या alphabets के बाद आपको वो hints चाहिए सो मैंने यहां भी लिखा है कि जब one character type होगा तो आपने क्या करना है, auto complete text view ने वो hands show कराने है अगें इसको launch करते हैं और अब जो हमारी desired functionality है वो हमें मिलेगी, let's है यहां पर मैं लिखता हूँ U तो आप देख सकते हैं कि अब U, USA और U का means U से जतने भी words स्टार्ट हो रहे हैं वो आपको show हो रहे हैं सिमिलरल अगर मैं P लिखूँ तो P से Poland और पाकिस्तान यहां पर आ रहे हैं सिमिलरली अगर I लिखूँ तो India, Iran, Ireland यहां पर show हो रहे हैं और नीदरलेंड और नीपाल सो यहां से मैंने नीदरलेंड सेलेक्ट किया है अब यह जरूँ नहीं है कि यह जो आपको hints बता रहो आप उसी में से सेलेक्शन करें लेट से अगर इस आटो कंप्लीट में कोई नहीं है तो आप अपने आप से भी कोई country का नाम लिख सकते हैं लेट से मैं यहां पर लिखता हूँ Sweden तो आप वो Sweden भी क्या कर सकते हैं यहां पर लिख सकते हैं यह है आटो कंप्लीट टेक्स्ट्ट्यूए तो अगर इस से मुतलिका को कोई सवाल है तो कार्णली कमेंड सेक्षिन में उसको लाजमी मेंशन करेंगे। शुक्रिया।